हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल सभी को। जीएस न्यू कोड में आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करते हैं। आज हम बात करेंगे nios Deled को लेकर बड़ी खबर क्या है, breaking news ने है। nios Deled सुप्रीम कोर्ट में नई याचिका दर्ज करने के लिए पप्पू सर ने अपील की है कि सभी राज्यों को एक साथ होना होगा। जैसा कि असम में आपने देखा होगा कि असम में दो तीन दिन से विद्यार्थी कंटिन्यू धरना प्रदर्शन है, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और अपनी मांग को रख रहे हैं। सरकार के से बार बार इस बात को कह रहे हैं कि nios Deled सरकार की ही कराई गई एक मुहिम थी जो कि माननीय मोदी जी के एक ड्रीम प्रोजेक्ट के तहत कराया गया था और ये भी कहा गया था कि सभी राज्यों में वैलिड होगा और नई भर्तियों में भी शामिल होगा। चलिए पहले बात कर लेते हैं एक एकता मंच से nios Deled के कल आठ घंटा पहले उन्होंने ट्वीट किया है। बहुत सारे विद्यार्थी अब ट्वीट भी कर रहे हैं, सरकार को भी कर रहे हैं और अपनी बात को रख भी रहे हैं। चलिए पहले देख लेते हैं बिहार, बिहार, असम, पश्चिम बंगाल, झारखंड, उत्तराखंड एवं भारत के सभी राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश के सभी nios Deled साथियों से निवेदन है कि वह माननीय सर्वोच्च न्यायालय से nios Deled को मान्य कराने के लिए एक प्लेटफॉर्म पर आएं और पप्पू सर का साथ दें और सहयोग करें। एकता में बल है, कहने का मतलब है इन्होंने साफ-साफ कहा है। देखिए पप्पू सर तो लाइव भी आके आपको अपील कर रहे हैं और असम में विद्यार्थी बिल्कुल सक्रिय हैं, बिहार में बिल्कुल सक्रिय हैं, असम में तो बिल्कुल सक्रिय हैं, लेकिन और अभी राज्यों में बिल्कुल विद्यार्थी भी सक्रिय नहीं है। लेकिन पप्पू जी हैं जो कि nios Deled के अध्यक्ष हैं, बिहार से ये क्या कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं। इन्होंने सबसे अपील की है कि सारे भारत के जितने राज्य हैं सभी राज्यों के nios के साथ ही एक साथ आएँ और एक साथ सुप्रीम कोर्ट में अब याचिका डाली जाए इस बात को लेके कि सर हम अकेले नहीं थे। जो उत्तराखंड के मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया कि nios Deled हर अट्ठारह महीने का कोर्स है, ये वैलिड नहीं रहेगा, जहां पर इसमें कमी रह गई थी ये सारे पक्ष को रखा जाए कि कहीं एक ही राज्य के विद्यार्थियों की बात नहीं है, भारत के प्रत्येक राज्य के विद्यार्थियों की बात है। और सरकार ने स्पष्ट रूप से सारी चीज़ें की हैं, पूरा क्लियर है। तो ये सारी चीज़ें अभी देखिए। और रा, राजीव कुमार गर्ग जी हैं, इन्होंने क्या कहा है, public gazette for nios Deled, माननीय मोदी जी आप ही दिए हैं, आप ही आप ही पर चौदह लाख युवाओं के और उनके परिवार जो कि nios nios पर निर्भर हैं, उन्हें वंचित ना कीजिए, गरीब छात्रों पर रहम कीजिए श्रीमान, एक ही रास्ता है उसे तो बंद ना कीजिए। और इन्होंने पूरा उनको पूरा प्रोफार्मा तैयार करके मैसेज या ट्वीट किया है और विद्यार्थी ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में सरकार को ट्वीट भी कर रहे हैं और अपनी मांग को रख रहे हैं और होना भी चाहिए। देखिए जिस तरह अभी आपने देखा होगा असम के माननीय शिक्षा मंत्री ने बयान दिया, उन्होंने कहा कि जो जजमेंट आया है वो सही है, क्योंकि उस समय जो nios Deled कराया गया था वो अप्रशिक्षित शिक्षक ने अनट्रेंड टीचरों के लिए कराया था जो सर्विस में थे, ये फ्रेश भर्ती में शामिल ही करने की बात नहीं की थी। देखिए अब वही दूसरे ने मैसेज किया है, ट्वीट किया है, हमारी गलती बस इतनी कि हमने मोदी जी की गारंटी वाला कोर्स किया, क्योंकि ये माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का ड्रीम प्रोजेक्ट था और ड्रीम प्रोजेक्ट की वजह से बहुत सारे nios विद्यार्थी जो उसमें भी कहा गया था, आप साफ-साफ देखिए, उनको कोई भी एडवर्टाइजमेंट देखिए, साफ-साफ उसमें लिखा है कि दो वर्ष का कोर्स है, टू ईयर डिप्लोमा है। लेकिन एनसीटी को क्या पता किस बात। अब देखिए अभी एनसीटी एक साल का बीएड कोर्स ला रहे हैं। मेरे समझ में नहीं आता विद्यार्थी अब पागल हो गए हैं जो इनकी मा इनकी कोर्स को माने, क्योंकि पहले भी ये बीएड को कराया कि प्राथमिक में शामिल होगा, उसको भी सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया, अमान्य कर दिया। अब nios Deled कराया, उसको भी देखो अब एक साल का ये बीएड कराएंगे, पाँच साल बाद फिर होगा कि एक साल बीएड मान्य नहीं होगा, लेकिन विद्यार्थी फिर भी इनके झांसे में फंसेंगे, करोड़ों रुपया कमा लेंगे। अभी देखिए चुनाव है, तुरंत ला देंगे कि एक साल का बीएड करिए। अब बीएड में फिर विद्यार्थी इतना पैसा देंगे, चलो एक साल का बीएड कर लेते हैं, चालीस पचास हज़ार देके। अब सोचिए जो एनसीटी आपके साथ कोर्स ला ला के वही कोर्स हर दिन वैलिड इनवैलिड हो जाता है दो चार साल बाद, आगे क्या होगा इसके साथ कुछ समझ में नहीं आता। फिर भी nios Deled देखिए नया चला है, इसीलिए सभी को एक साथ आने के लिए कहा गया है, आग्रह की गई है कि आप लोग एक साथ आएँ और एन आई और पप्पू जी का साथ दें, ताकि सुप्रीम कोर्ट में नई याचिका डाल के हम लोग को nios Deled को वैलिड करा जाए। यही खबर थी। अगर वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, शिक्षक भर्ती पल पल के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें।